दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे to sir with love. ये आपके महाराष्ट्र बोर्ड के इंग्लिश के क्लास 12 में है और ये आपके ड्रामा में है। तो दोस्तों इसे हम स्टार्ट करेंगे, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने आपके महाराष्ट्र बोर्ड के इंग्लिश के क्लास 12 के सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर लिया है। जी हाँ, पूरा। तो अगर अब तक आपने सभी चैप्टर के वीडियोस को नहीं देखा तो दोस्तों स्क्रीन पे टैप करें, ऊपर एक आई बटन आएगा, फिर बस आई बटन में क्लिक करें, आपको सभी चैप्टर के वीडियोस मिल जाएंगे। वरना दोस्तों आप हमारे चैनल में जाएं और महाराष्ट्र बोर्ड के इंग्लिश के क्लास 12 के प्लेलिस्ट को चेक करें। और हाँ दोस्तों, आप साथ में हमारे चैनल को भी Subscribe कर दें, क्योंकि दोस्तों अब तक मैंने राइटिंग स्किल्स को कंप्लीट नहीं किया है, उसे भी मैं कंप्लीट करूँगा। तो Subscribe कर दो, जब भी मैं वीडियो बनाऊँगा वो आपके पास पहुँच जाएगा। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो ये कहानी है ERBraithwaite के ऊपर। जी हाँ, इन्होंने अपने लाइफ के बारे में बताया है, मीन्स जो ऑथर है वो अपने बारे में ही इस चैप्टर में बताते हैं। तो दोस्तों पहले मैं थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन आपको दे दूं। ऑथर पहले एक इंजीनियर थे ऑयल रिफाइनरी में, और दोस्तों उसके बाद इन्होंने सर्व किया रॉयल ब्रिटिश एयरफोर्स में। जी हाँ, इन्होंने जंग भी लड़ा और जैसे ही इन्होंने जंग लड़ लिया ना, उसके बाद ये अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं। जी हाँ, इनके पास अब कोई भी काम नहीं है। तो ये क्योंकि ब्लैक पर्सन है, मीन्स ये काले हैं, तो इन्हें काम जल्द ही नहीं मिलता। इसके पीछे बहुत बड़ा स्टोरी है दोस्तों। अमेरिका में ऐसा था कि जो काले लोग थे ना, उन्हें ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता था, तो इसलिए इन्हें जॉब भी नहीं मिल रहा था। तो दोस्तों फाइनली ये बन जाते हैं एक स्कूल के टीचर। स्कूल का नाम है ग्रीन्सलैंड स्कूल। तो दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ, ये जो है ना to sir with love, ये चैप्टर दोस्तों मीन्स ये एक नॉवेल है, बहुत ही बड़ा नॉवेल है, और आपके सिलेबस में उस नॉवेल से निकाल कर कुछ चैप्टर का हिस्सा दिया हुआ है, तो हम उसी के बारे में जानेंगे, क्योंकि ज़्यादा पढ़ेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में सिर्फ आपके सिलेबस से आएगा। तो दोस्तों हम उसी के बारे में जानते हैं। ये जो पूरा स्टोरी है दोस्तों वो बेस्ड है स्कूल में। कौन से स्कूल? ग्रीनसलैंड स्कूल, जिस स्कूल के टीचर है ये ERBraithwaite। तो दोस्तों अभी half yearly report of student mean student लोग का हाफ ईयरली रिपोर्ट होने वाला है और डेट है दोस्तों नवंबर 15। तो यहाँ पर अब एक फंक्शन ऑर्गेनाइज हुआ है और ये जो फंक्शन ऑर्गेनाइज हुआ है ना, इन फंक्शन के सभी कामों को किया है स्टूडेंट ने। जी हाँ, सभी चीज़ों को मैनेज किया है स्टूडेंट ने। और इस दिन असेंबली नहीं होगी। कौन से दिन? फिफ्टींथ नवंबर, डेट याद रखना। तो अब जितने सारे बच्चे हैं स्कूल के वो स्कूल आते हैं और सभी बच्चे बहुत ही स्मार्टली और बहुत ही पॉलिश्ड ड्रेस में है। तो दोस्तों अब यहाँ पर एक है मिस्टर जो, मिस जोसेफ और एक है डेनहम। ये दोनों दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑफिशियल्स है इस स्कूल के। तो अब इस स्कूल में बेल बजता है सुबह 10 बजे, 10 ए एम, आप टाइम याद रखना। तो दोस्तों अब जितने सारे बच्चे हैं वो सभी बैठ चुके हैं ऑडिटोरियम में, और ये जो मिस्टर जोसेफ और डेनहम है ना, ये बैठते हैं स्कूल के प्रिंसिपल के पास। जी हाँ, प्रिंसिपल का नाम है मिस्टर फ्लोरियन। तो ये जो जहाँ पर ये मिस्टर फ्लोरियन स्टेज में बैठ कर है, मीन्स ये फ्लोरियन स्टेज में बैठ कर है और इसके एक साइड बैठते हैं, बैठती है मिस जोसेफ और दूसरे साइड डेनहम।
अब ये मिस्टर फ्लोरियन स्पीच देते हैं। जी हाँ, ये स्कूल के बारे में कहते हैं और इनके कहने के बाद मीन्स जैसे ही ये स्पीच ख़त्म कर लेते हैं उसके बाद मिस जोसेफ स्पीच देती है और इनका स्पीच बहुत ही छोटा होता है और ये काउंसिल के प्रपोज के ऊपर स्पीच देती है, यानी कि काउंसिल का क्या पर्पोज है उसके ऊपर ये स्पीच देती है। अब दोस्तों इस स्कूल में जितने भी क्लास है ना वो सभी क्लास रिपोर्ट देंगे और हर क्लास का एक रिप्रेजेंटेटिव यानी कि एक जो कहते हैं ना इस क्लास से एक बंदा आएगा जो अपने क्लास के रिपोर्ट के बारे में बताएगा। तो दोस्तों तो दोस्तों अब ये सभी रिपोर्ट होता है और जैसे ही ये सभी चीज़ ख़त्म होता है ना तब एक पैनल बैठता है टीचर्स का, मीन्स टीचर्स का एक ग्रुप बैठता है स्टेज के ऊपर। तो दोस्तों अब जिन जिन स्टूडेंट्स को जो जो क्वेश्चन है ना वो पूछा जाएगा और ये जवाब देंगे। तो ये स्टार्ट होगा begins with lowest to younger, means छोटे क्लास से बड़े क्लास तक, मीन्स पहले होगा one class, two class, three class, फिर नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व ऐसे कर कर। तो आप याद रखना सबसे पहले बारह साल के बच्चे रिपोर्ट देते हैं। जी हाँ, सबसे पहले देते हैं बारह साल के बच्चे रिपोर्ट। तो दोस्तों अब बात आया ब्रैथवेट के क्लास के बारे में। जी हाँ, अब ब्रैथवेट के क्लास का बात होगा और ये सबसे लास्ट है, मीन्स हम जो पढ़ रहे थे ना लोएस्ट टू यंगर, मीन्स छोटे से बड़ा, तो यहाँ पर ये जो ब्रैथवेट है ना बड़े क्लास के टीचर है। ब्रैथवेट बहुत ही एंशियसली बैठ कर है। तो दोस्तों अब ये जो डेनहम है ये बुलाते हैं ब्रैथवेट के क्लास में जो जो सब्जेक्ट है और उन सब्जेक्ट के जो जो रिप्रेजेंटेटिव है ना उन्हें ये डेनहम बुलाता है। तो दोस्तों कौन कौन से सब्जेक्ट का कौन कौन रिप्रेजेंटेटिव है आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर रिपोर्ट देने आती है मिस जोसेफ और ये बात करती है इंटरडिपेंडेंसी ऑफ मैनकाइंड के बारे में। तो जैसे ही इनका ख़त्म हुआ उसके बाद कहते हैं पॉटर, और दोस्तों पॉटर बात करते हैं in the field of math, means ये मैथ के फील्ड के बारे में बात करते हैं, ये कॉमन वेट्स और मेजर्स के बारे में बात करते हैं। इसके बाद दोस्तों मिस पेग एंड जैक्सन ये दोनों बात करते हैं ज्योग्राफी के ऊपर, और मिस डेयर और फन मैन बात करते हैं फिजियोलॉजी के बारे में। मिस डॉड बात करती है हिस्ट्री के बारे में, मीन्स ये रिपोर्ट देती है हिस्ट्री के बारे में, और मिस जोसेफ रिपोर्ट देती है डोमेस्टिक साइंस के बारे में। अब दोस्तों ये जो डेनहम है ना ये क्या करते हैं, ये दोस्तों बात करते हैं पीटी के बारे में। जी हाँ, सब्जेक्ट पीटी के बारे में और गेम्स के बारे में, और ये कहते हैं कि जो पीटी है ना ये भी सभी सब्जेक्ट में से एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। अब दोस्तों चूज़ होते हैं mister Weston, Mrs Dale Evans and Miss Phillips. ये क्या करेंगे दोस्तों, ये सभी क्वेश्चन के आंसर्स देंगे। मैंने आपको पहले बताया था कि यहाँ पर क्वेश्चन आंसर भी होगा, तो जितने भी सीनियर प्रेजेंटेशन है वो सवाल पूछेंगे और ये उनका जवाब देंगे। तो दोस्तों जब ये डेनहम जो है ना ये कहते हैं कि सभी बच्चों को पीटी में पार्ट लेना चाहिए। फिर उसके बाद mister Weston respond quite ridiculously, जी हाँ यहाँ यूज़ हुआ है क्वाइट रिडिक्यूलसली, तो ये रिस्पॉन्ड करते हैं बच्चे लोगों को पीटी की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, ये यही कहते हैं।
अब दोस्तों जो मिस फिलिप्स है ये भी आती है और ये भी साथ दे देती है इसका, यानी कि मिस फिलिप्स यहाँ पर साथ देती है मिस्टर वेस्टन का। तो अब इस डेनहम को पता चल गया कि इसका जॉब खतरे में आ गया, मीन्स ये अब यहाँ से निकाला जा चुका है। और ये जो कह रहा था पीटी हो जाए, पीटी हो जाए, सभी बच्चों को पीटी लेना चाहिए, वो भी बंद हो गया। मीन्स अब कोई भी बच्चा पीटी नहीं लेगा। और दोस्तों यहीं पर ये चैप्टर एंड। मुझे पता है बहुत ही डिफ़िकल्ट चैप्टर था और दोस्तों कोई काम का चैप्टर भी नहीं है, मुझे नहीं पता ये आपके सिलेबस में क्यों है। बस जो था मैंने समझा दिया, एज इट इज़ जो बुक में था मैंने आपको बता दिया। आप इस चैप्टर के बारे में अपने टीचर से जाओ और कंसल्ट करो और पूछो ये चैप्टर क्यों है हमारे सिलेबस में। तो दोस्तों मिलेंगे आपसे अगले वीडियो के साथ। और हाँ, इस वीडियो में मेहनत बहुत लगी है, बहुत मतलब बहुत, पूरा पसीना निकल रहा है अभी मेरे हेड से और फेस से। तो चैनल को ज़रूर Subscribe करें। और हाँ, मेरे एक और चैनल है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So go and subscribe that channel also. So will meet you with the next video very soon. Till then be gentle, be kind, be smart, take care.